पार्लर जैसे अमेजिंग रिजल्ट्स आप लोग ख़ुद घर पे पा सकते हैं, वो भी बहुत कम बजट में। आज की वीडियो में मैं बहुत ही कमाल की face polish बताने वाली हूँ, वो भी आप लोगों को दो तरीक़ों से मैं face polish बताऊँगी, कंप्लीट मेथड बताने वाली हूँ और आप लोगों को लाइव रिजल्ट्स दिखाने वाली हूँ। ये जो आप लोग पार्लर में महंगी महंगी face polish करवा कर आते हैं ना, वही रिज़ल्ट्स आप लोगों को मिलेंगे, वो भी बहुत कम बजट में। उसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, सबसे पहले हमें चाहिए डेवलपर। मेरे पास स्किन केयर का है, मैं वो यूज़ करूँगी। ट्वेंटी वॉल्यूम का डेवलपर होना चाहिए और आपके पास किसी भी अच्छी कंपनी का हो आप वो ले सकते हैं, आप क्यूने का ले सकते हैं या कोई भी अच्छा ब्रांड हो आपको जो पसंद हो आप वो ले सकते हैं। इसके अलावा इसके साथ एक एसिलेटर आता है, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास ये स्किन केयर की पूरी फेशियल किट है, ये उसके साथ ही आता है। अगर आपके पास ये एसिलेटर ना हो तो उसका भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। उसके अलावा हमें चाहिए ये एसिलेटर, जो ब्लीच के साथ इस्तेमाल होने वाला पाउडर होता है, ये वही होता है। ये ब्लीच ब्लीच जब आप ख़रीदते हैं तो उसके साथ ये एक एसिलेटर आता है जो ब्लीच पाउडर भी कहलाता है। तो अगर आपके पास वो वाला एसिलेटर ना हो तो आप ये ब्लीच पाउडर वाला इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा हमें चाहिए सूदिंग लोशन। सॉफ्ट टच का सूदिंग लोशन है मेरे पास, वो मैं इस्तेमाल करूँगी। इसके अलावा हमें चाहिए स्किन शाइनर, ये भी मेरे पास सॉफ्ट टच का है। इसके रिज़ल्ट्स बेस्ट होते हैं, इसलिए मैं सॉफ्ट टच का ही इस्तेमाल करूँगी। आपको जो भी कंपनी पसंद हो आप इसे ले सकते हैं। अच्छा, इसकी प्राइस मैं आप लोगों को बताती चलूँ, इसकी प्राइस टू हंड्रेड रुपीज़ ईच है। और उसके अलावा हमें एक कांच का बाउल चाहिए और एक ब्रश चाहिए, बस ये चार चीज़ें चाहिए हमें face polish करने के लिए। और अगर आपके पास ये चीज़ें ज़्यादा क्वांटिटी में ना हो तो कुछ चीज़ों के साशे भी आते हैं, जैसे स्किन पॉलिश के शाइनर के साशे आते हैं, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले डेवलपर ले रही हूँ। डेवलपर मैं यहाँ पर टू टीस्पून ऐड कर रही हूँ। मैं कम क्वांटिटी में बना रही हूँ तो मैं कम लूँगी। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहें तो आप इसे थ्री टीस्पून या फोर टीस्पून भी ले सकते हैं। इसके अलावा इसमें मैं एसिलेटर ऐड करूँगी और इसकी क्वांटिटी कम रखनी है, एक चौथाई चाय वाला चमचा मैं ऐड करूँगी। अगर आप इसकी क्वांटिटी को ज़्यादा रखेंगे तो आपकी स्किन में रैशेस हो सकते हैं, इचिंग हो सकती है, इसलिए हम यहाँ पर सूदिंग लोशन का इस्तेमाल करते हैं ताकि आपकी स्किन में इचिंग वगैरह ना हो, ख़ारिश या जलन ना हो। उसके अलावा अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सूदिंग लोशन। ये यहाँ पर मैं ये भी कम क्वांटिटी में ऐड करूँगी क्योंकि ये कम क्वांटिटी में चीज़ें बना रही हूँ तो क्वांटिटी का आपने बहुत ध्यान रखना है। इसे मैं तकरीबन एक टीस्पून इसमें ऐड करूँगी। इसके बाद जो लास्ट चीज़ मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ वो है स्किन शाइनर। वो भी आपने हाफ़ टी स्पून ऐड करना है। यहाँ पर मुझसे थोड़ा सा ज़्यादा ऐड हो गया था तो इसे आप हाफ़ टी स्पून ऐड करेंगे इतनी क्वांटिटी के हिसाब से। तो ये चार चीज़ें इसमें जाती हैं स्किन पॉलिश में, बस इसके अलावा और कोई चीज़ ऐड नहीं करनी होती है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, देख लें इस तरह की ये चार चीज़ें होती हैं। इन चारों चीज़ों को बस अच्छे से इसकी मिक्सिंग करनी है और इसे आपने रखना नहीं है, बस आपने मिक्स करना है और अपने फेस पे इसे अप्लाई कर लेना है। लेकिन इसको अपने फेस पे अप्लाई करने से पहले कुछ प्रोसेस होते हैं, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगी, तो ही आप लोगों को बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। इस face polish को स्किन पे अप्लाई करने से पहले स्क्रबिंग और क्लिनजिंग का प्रोसेस होता है। अगर आप क्लिनजिंग और स्क्रबिंग दोनों ही करती हैं तो आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। मेरे पास स्किन केयर का ये स्क्रबर है, ये मैं इस्तेमाल कर लेती हूँ। इसे आपने तकरीबन पाँच से सात मिनट तक अपने फेस पे से स्क्रब करना है। इससे आपकी फेस की स्किन जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो जाती है, आपकी फेस की क्लिनजिंग हो जाती है। उसके बाद आपने कोई टोनर इस्तेमाल करना होता है। अगर आपके पास कोई टोनर ना हो तो आप रोज़ वाटर भी स्प्रे कर सकते हैं फेस पे। तो ये दोनों चीज़ें करने के बाद ही आप face polish का इस्तेमाल करेंगे, तो ही आप लोगों को इसके बेस्ट और अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे। आपकी फेस पे निखार आएगा और बहुत अच्छा सा ग्लो आ जाएगा। तो अब इसे लगाना किस तरह से है वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। इनके हाथों पे मैं अभी अप्लाई करने वाली हूँ। आप लोगों के अक्सर कमेंट्स आते हैं कि आपके हाथ तो पहले ही इतने ब्राइट हैं, तो आपके हाथ पे रिज़ल्ट्स का सही पता नहीं चलता, तो किसी और के हाथ पे इसे अप्लाई करें। तो आज मैं इनके हाथों पे अप्लाई करके आप लोगों को इसके रिज़ल्ट्स दिखाऊंगी, ये face polish के रिज़ल्ट्स दिखाऊंगी। अच्छा, लेकिन हाथ पे मैंने कोई क्लिनजिंग वगैरह नहीं की है, डायरेक्ट मैं face polish लगा रही हूँ। इसे लगाने के बाद पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है। पंद्रह से बीस मिनट के बाद आप इसे किसी स्पंज से साफ़ कर लें, टिश्यू वगैरह से साफ़ कर लें। और ये देखें रिज़ल्ट्स मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। यहाँ पे इनका हाथ पहले से ब्राइट लग रहा है। अभी जब पूरा हाथ साफ़ हो जाएगा तो फिर मैं आप लोगों को दोनों हाथों में डिफरेंस भी दिखाऊंगी। ये देखें आप लोगों को फ़र्क महसूस हो रहा होगा, इनका हाथ पहले से काफ़ी हद तक ब्राइट हो चुका है और दोनों हाथों में मैं आप लोगों को डिफरेंस दिखा रही हूँ। ये देखें ये इनका हाथ काफ़ी हद तक साफ़ और क्लीन नज़र आ रहा है। अच्छा, यहाँ पे ये हो गई face polish की बात। अब हम बात करेंगे अगर हम face polish में अगर सिर्फ एक चीज़ ऐड करते हैं तो अपने स्किन को पॉलिश करने के अलावा आप अपने स्किन को ब्राइट भी बना सकते हैं। और वो एक चीज़ क्या है, वो है वाइटनिंग कैप्सूल। बस इसमें मैंने सिर्फ एक अदद वाइटनिंग कैप्सूल ऐड किया है। जो face polish मैंने यहाँ पर बना के रखी हुई थी उसमें मैंने सिर्फ एक अदद वाइटनिंग कैप्सूल ऐड किया है। उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब मैं ये इनके दूसरे हाथ पर अप्लाई करूँगी। दूसरे हाथ पे अप्लाई करूँगी ताकि आप लोगों को सही से रिज़ल्ट्स नज़र आए और वाइटनिंग कैप्सूल ऐड करने के बाद इसके क्या रिज़ल्ट्स नज़र आते हैं आप लोगों को मैं ये दिखाऊंगी, जो मैंने आप लोगों को वीडियो के स्टार्ट में दिखाया था। अब आप लोग देखिए, इसको भी मैंने बीस मिनट के लिए लगा कर छोड़ दिया था। लाइव रिज़ल्ट्स आप लोगों को दिखा रही हूँ, देखें आप लोगों के सामने है, इसमें कोई एडिटिंग नहीं है। लाइव रिज़ल्ट्स आप लोगों के सामने हैं। देखें इनका हाथ कितना ब्राइट हो गया है पहले से और रिज़ल्ट्स आप लोगों के बिल्कुल सामने हैं।
तो ये face polish के साथ साथ आपका फेस इसको इस्तेमाल करने से इस तरह से ब्राइट भी हो जाएगा। तो आप ये भी कर सकते हैं कि फेशियल करने के बाद आप इस तरह से face polish अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं, तो आप लोगों को बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। I hope आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगा करे तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। टिल then अल्लाह हाफिज़।